खुब सारी हो लेक के आई क्या बोलते हैं ना साटेन रिबन लेक के आई तो इस वार क्या होगा ना अभी सीजन की पहली वार ये मुझे मक्की मिली यह मैं अपने वर्ड्स के लिए पैरेट्स के लिए लेक के आई हूं नमश्कार दोस्तों एंड वेलकम वेक टू मैं चैनल हाउस वाइफ क्रियेटिविटी राज सीमा कैसी सब लोग सो आज का व्लॉग जो है कल 28 अफ्टरनून का है तो आप मेरे साथ बढ़ने रहें यह थोड़ा सा समाल लेने दूप से बचा करके जाओंगी मैं आद अपने आपको ठीक है अभी जाती हूं और शॉपिंग करके आती हूं कि दो बजे हैं दो बजे के दस मिनित हुए है तो मैं अभी जानबुज के दुपहर के समय पे जा रही हूं कि लोग कम होंगे तो इतना रश नहीं मिलेगा बहुत जदा धूप है कुछ भी दिख नहीं रहा है बस मैं ऐसे ही कैमरा घुमा रही हूं शायद कुछ दिख जाए चलिए लिफ्ट आ गई है चलते हैं आज इस आमकी मैं बनाऊंगी चेटनी मैं अभी बना रही हूं ब्लैक चने डिनर में सुगे हमने आल पुराठा काया था अभी ब्लैक चने बनाएंगे चालों के साथ ये कच्छे आमकी बनाएंगे चटनी एक सेकिंड मैं बान करके हैं इस दिवाज आ रही है और कच्छे आमकी प्याज डालके पदिन डालके बनाएंगे हम चटनी अधनिया मेरे पास है नहीं तो पदिना की पत्थियां है सुखे वाली बो डाल लोंगी तो चलिए भी चने बनाते हैं ब्लैक चना मसाला चना इंपेक्ट मसाला चना बनाने जा तो इसको मैंने ग्राइंड कर लिया है सो जो मसाला चना है वो मैं देसी घी में बनाती हूं देसी घी में हमने पहले रैड चिली डाली फिर धनिया और जीरा जब वो थोड़ा सा ब्राउन से हो गे तो उसमें मैंने प्यास टमाटर लसन अदरक और हरी मिर्ची की जो यह नमक, हलदी, रडचिली पाउडर, गरम मसाला तो देखिए अपी जो मसाले का पानी अच्छे से सूख गया तेल छोड़ दिया और जो हमने चने बॉइल किये थे नमक डाल करके मैंने यह चने बॉइल कर लिये थे अब इसको मसाले में हमने अच्छे से डाल देना और 5- 10 मिनिट हमने इसको पकने देना था कि मसाले का जो फ्लेवर है न इसके अंदर तक चला जाए अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी चने का पानी जो बॉइल करते समय से निकला था तो देखिए इस तरीके से हम इसको जितनी ग्रेविया अपने थिक रखनी या रख मैं यह आम की चटनी बना ली है बहुत जमीन लग रही है इसमें क्या था ना मेरे पास पदीना था ना धनिया था लेकिन मैंने इसमें टमाटर का यूज किया है तो भी मैं इसको टेस्ट भी कर लेती हूं कैसी बनी है मज़ा आगया एकदम खटी और तीखी साथ में मैंने यह बना लिये हैं चने यह तो आप लोगों ने देखी लिया है तो यह चावल प्रेशन आ चुका है और भी मैं बनाऊंगी चपाती चपाती सर्थ मैं खाऊंगी और एक ही चपाती बनाऊंगी और हमारा डिनर हो गया क्या कि प्यार तो चलिए बिसके बाद हम इनर कर लेंगे और मैं चुल सों मंच्पाती बाहह दर स्रेल हो जो मैं क्या क्या टेली कि आयूले कि ने चावल आप्षोपिंख्यट की हैं मैं तो यहा बहुत लुत में इसका है वारा गहनते कर लिए नि상 डिकातारी प्रूति तो उम्हीद करती हूँ आज आपको आज का व्लोग अच्छा लगा होगा और समाभ रखने वाला भी मैं इसी में ही आड करूंगी मॉर्णिंग का क्लिप त्यार करके ही मैं आड करूंगी गर्मी बहुत ज्यादा है पंखा भी बंद खी हूँ कि अवाज क्लियर नहीं आएगी बैक वाला पंखा जो है उनकी हूँ मन तो कर रहा है कि बालों को ना ऐसे करके काटके फैक लोग इतनी कर्मी लग रही है तो आज मैं दिन में गई थी मार्किट एक्च्छली मैं उस समय जाती हूँ जब कोई ना हो मुझे फोड़ा सा डर लगता है कि शाम के समय भीड होती है मौर्निंग समय तो इसलिए मैं द दाले लेके आई बेसन, मैदा और सबसे अची जीद लेके आई मैं ये पतंजी की आमला केंडी कि जब भी कुछ खाने का मिठा खाने का मन करें तो ये आमला केंडी इंखा लेने से ठीक है क्योंकि एक चोटा सा हल्दी भी है और आपकी मीठे की तल्ब को भी पूरा कर देत बच्चों को ये पसंद नहीं आएगी और मैंने जो लिया एक स्पैशन अभी सीजन की पहली बार ये मुझे मक्की मिली ये मैं अपने वर्ड्स के लिए पैरेट्स के लिए लेके आई हूं क्योंकि ये बहुत खुश हो के खाते हैं और ये चाली सुर्पे की तीन मिली है औ जब ये खाते हैं न तो इनका ब्रेडिंग है वो स्टार्ट हो जाता है इसलिए मैं लेकिया है ये इस मीम लेकिया ये स्प्रेई पेंट गोल्डन और यालो बैर में एक मैं लेकिया हूं ये पतंजली का ही संस्क्रीन क्रीम लेकर आई हूं अब दुप में जाऊंगी तो कुछ मैं लेकर आई ये वालून्स वह दिनों से मेरे दिमाग में चल रहा था आईडिया तो मुझे लगा कि आईडिया तो क्या वीडियो देखे थे तो सोचा कि चलो उसको कुछ मोड क्या बोलते हैं न थोड़ा मोडिफ दिली का डिश्वाशर लेकर आई कुछ मैं होट गन की ये स्टेक्स लेकर आई ये मैं खुब सारी वो लेकर आई क्या वोते हैं न शाटेन रिबन लेकर आई तो इस वार क्या हुआ न कि अब जो समान चाहिए था मैं सारा ही दो घंडे लगे मुझे और मैं फट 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 लेकर के आगई तो ये थी मेरी आज की जो शॉपिंग कुछ रहा गया हो हां ये एक चीज रहा गी ये मैं लेकर आई हूं पानी पूरी बोलगर पे तीस उर्वे का पैकेट है और इसमें 100 प्लस है तो जो मेरा सेकिंड चैनल है ना स्ट्रीट फूड बुक में उसके लिए म अब हमें बताओ आप कहां से ले रहे हो और ये स्पेशली पैकेट मैंने खरीदा है और उसके ओपर अभी मैं वीडियो बनाओगी तो ये मैं लेकर आई हूं मुझे खूप पसंद है ये चीनी लेकर आई हूं सेंदा नमक लेकर आई हूं पतंजली का पीनी जो है न बहुत अच्छा है तो मैं लेकर आई हूं सच मालों तो मैं पतंजली के बहुत सारे यूज करती हूं मुझे अच्छा लगता है और मुझे भिश्वास भी है कि इसका जो चीजें है वो अच्छी है देखो पसीना आ गया मुझे फुरी तरह से स्वेटिंग होगी मुझे गर्मी सह धनी ही नहीं होती है तो ठीक है अभी वीडियो यहीं पर ही बंद करती हूं तो ओके बाए टेक एर